दर्शकों, आपके कमेंट का हमने लगातार जवाब दे दिया है, आप अब आगे कमेंट कीजिए। अभी तक के कमेंट का हमने जवाब दे दिया है।
जी।
और सचिन जी को मैं वापस कहूंगा कि जो राजस्थान सीटों का हाल बता रहे थे वो अपना हाल अपना कंटिन्यू करें।
जी तो आ, सर जैसा
आप वापस से स्थिति सचिन जी बदल गई हो तो आप शुरू से ही स्टार्ट कर लीजिए राजस्थान का, और राजस्थान की पच्चीस की पच्चीस सीटों का आप सचिन जी आपके लिए हाल लेकर आ रहे हैं और आपके सवाल इतने भेज दीजिए दर्शकों, फिर एक सीरीज में हम उनके भी जवाब आपको दे देंगे।
जी सबसे पहले सर राजस्थान की मैं यहाँ पे चर्चा करना चाहूंगा कि
सचिन जी, मैं आपसे एक निवेदन और करना चाहूंगा कि वीडियो ज़्यादा बोर ना हो, हमें सब स्टेट्स पे जाना है, तो इस वजह से आप बस जो उम्मीदवार जीत रहा है उसका ही नाम बताइए कि इतने वोटों से वो जीत रहा है। अगर आप सबका उम्मीदवार का नाम बताएंगे तो फिर हमें सभी स्टेट भी कवर करने हैं।
जी सबसे पहले मैं राजस्थान की लोकसभा सीट की सर बात करूं तो यहाँ पे बीजेपी तेरह सीटों के ऊपर लीड लेती हुई दिखाई दे रही है, इंडियन नेशनल कांग्रेस आठ सीटों पे, वही अगर बात की जाए सी पी आई के एक खाते में एक सीट भी जाती हुई दिखाई दे रही है। सबसे पहले सर मैं अजमेर के ऊपर चलना चाहूंगा और अजमेर की अगर सबसे पहले मैं यहाँ बात करना चाहूँ कि किस प्रकार का माहौल दिखाई दे रहा है, तो मैं यहाँ उम्मीदवारों के सर जैसा आपने कहा कि हमें जो है समय का अभाव फिलहाल वो दिखाई देता है, समय के अभाव को बचाते हुए मैं सिर्फ इतना बताऊंगा कि इस सीट के अंदर कौन उम्मीदवार जीत रहा है। अगर बात की जाए सबसे पहले अजमेर से मैं शुरुआत करना चाहूंगा। भागीरथ चौधरी जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से खड़े हैं वो यहाँ दो लाख बयासी हजार आठ सौ पैंतालीस वोटों से आगे चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद सर मैं इसे अगली लोकसभा सीट अलवर की बात करना चाहूंगा और अलवर की अगर बात कर ली जाए भूपेंद्र यादव जी की, तो भारतीय जनता पार्टी के खाते में ये सीट भी जाती जाती हुई दिखाई दे रही है। अगर बात की जाए अंतर की तो इकसठ हजार छह सौ छत्तीस वोटों से ये सीट भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। इसके बाद सर मैं इससे अगले प्रदेश के ऊपर चलना चाहूंगा और बात करना चाहूंगा बांसवाड़ा लोकसभा सीट की, तो राजकुमार रोत जी जो खड़े हैं वो यहाँ पे एक लाख तीस हजार आठ सौ पैंतीस वोटों से आगे चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। नहीं, भारतीय जनता पार्टी का उम्मीदवार जो है इस सीट से पिछड़ता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके बाद इससे अगले प्रदेश के ऊपर मैं चलना चाहूंगा और बाड़मेर की यहाँ पे चर्चा करना चाहूंगा। बाड़मेर के अंदर जो उमेदीलाल उमेद उमेदराम बेनीवाल जी जो हैं वो इस सीट से जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं और ये सीट इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में जा रही है। अगर इनके चुनावी अंतर की बात कर ली जाए तो वो तेईस हजार एक सौ तेरह वोटों से दिखाई दे रही है। ये बाड़मेर राजस्थान की लोकसभा सीट का फिलहाल हाल आपको दर्शकों दिखाई दे रहा है। इसके बाद सर मैं भरतपुर लोकसभा सीट की तरफ चलना चाहूंगा। जैसे मैंने बताया संजना जाटव जी यहाँ पे जो इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से खड़ी हैं वो यहाँ पे सैंतालीस हजार दो सौ इक्यावन वोटों से आगे चलती हुई दिखाई दे रही है। ये भरतपुर लोकसभा सीट का हाल था। इसके बाद मैं भीलवाड़ा लोकसभा सीट की तरफ चलना चाहूंगा और दामोदर अग्रवाल जी जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से खड़े हैं और ये सीट भी भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। अगर बात की जाए चुनावी अंतर की तो दो लाख तिरसठ हजार आठ सौ अड़तालीस वोटों से दामोदर अग्रवाल जी यानी भीलवाड़ा की जो सीट है वो भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। इसके बाद सर मैं बीकानेर के ऊपर चलना चाहूंगा और बीकानेर की जो हाल है वो बताना चाहूंगा कि अर्जुन राम मेघवाल जी जो है वो पचास हजार नौ सौ बासठ वोटों से जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी बीकानेर की जो सीट है उससे जीतती हुई दिखाई दे रही है। इसके बाद सर मैं चलना चाहूंगा अगली लोकसभा सीट के ऊपर और इसका हाल मैं आपको दर्शकों को बताना चाहूंगा कि जो चित्तौड़गढ़ की लोकसभा सीट है उसमें चंद्र प्रकाश जोशी जी जो खड़े हैं वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से उम्मीदवार हैं और वो जीतते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। अगर इनके अंतर की बात करी जाए कितने पे लीड ये लेते हुए दिखाई दे रहे थे, तो दो लाख दस हजार सात सौ तिरसठ वोटों के ऊपर चंद्र प्रकाश जोशी जी जो है भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार लीड लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद इससे अगली लोकसभा सीट सर मैं चूरू के ऊपर चलना चाहूंगा और चूरू की बात कर ली जाए राहुल कुशवाहा जी जो है इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से उम्मीदवार हैं और ये पैंतालीस हजार छियासी वोटों से आगे चलते हुए दिखाई दे रहे हैं और ये सीट जो चूरू की लोकसभा सीट है वो आपको इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई देगी। इसके बाद सर मैं दौसा की लोकसभा सीट पर चलना चाहूंगा और मुरारी लाल मीणा जी जो इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से खड़े हैं वो इस सीट के ऊपर जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं। यानी कि लीड की अगर बात कर ली जाए तो एक लाख पैंसठ हजार तीन सौ पच्चीस वोटों से इंडियन नेशनल कांग्रेस इस सीट से लीड लेते हुए दिखाई दे रही है। इसके बाद इससे अगली लोकसभा सीट सर मैं गंगानगर के ऊपर चलना चाहूंगा और गंगानगर का हाल मैं आपको बताऊं तो कुलदीप इंदौरा जी इस सीट से जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं। अगर बात की जाए चुनावी अंतर की तो चौवन हजार छह सौ उनतालीस वोटों से कुलदीप इंदौरा जी इस लोकसभा सीट से आगे दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद सर मैं चलना चाहूंगा जयपुर की लोकसभा सीट के ऊपर कि जयपुर का लोकसभा सीट जैसे मैंने लगातार दर्शकों के साथ साझा भी की है कि मंजू शर्मा जी यहां से लीड लेते हुए दिखाई दे रहे हैं और सर इनके अंतर की अगर बात की जाए तो बहुत ज्यादा अंतर ये कह सकते हैं कि देखने को मिल रहा है तीन लाख दो हजार चार सौ छियानवे वोटों से मंजू शर्मा जी।
मैं सचिन जी इस पे आपको करेक्ट करना चाहूँ कि मंजू शर्मा जी यहाँ से चुनाव जीत चुके हैं अपना।
जी जी तो जयपुर के अंदर ये फिलहाल आ, हाल दिखाई दे रहा है। इसके बाद सर मैं जयपुर रूरल की बात करना चाहूंगा और जैसे पहले अगर बात कर लीजिए राव राजेंद्र सिंह कहीं पिछड़ते हुए दिखाई दे रहे थे, फिलहाल वो अपना पक्ष के आगे चलते हुए भी दिखाई दे रहे हैं। और चुनावी अंतर की बात कर लीजिए तो सात हजार चार सौ छियासी वोटों से वो एकदम चुनाव उन्होंने बदल दिया है और राजेंद्र राव राजेंद्र सिंह जी जो है वो जयपुर रूरल से जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद सर इससे अगली लोकसभा सीट के ऊपर जालोर के ऊपर मैं चलना चाहूंगा और जालोर क्या अगर बात की जाए तो लुबराम चौधरी जैसे जैसे आपने बताया था वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से उम्मीदवार हैं और वो जीतते हुए भी दिखाई दे रहे हैं एक लाख चौवालीस हजार आठ सौ सैंतालीस वोटों से ये सीट भारतीय भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। इसके बाद सर मैं बात करना चाहूंगा झालावाड़ बारह की दुष्यंत सिंह जी जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से उम्मीदवार हैं वो यहाँ जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं। दो लाख छियासी हजार नौ सौ उनचास वोटों से आगे चलते हुए दुष्यंत सिंह जी जो है वो झालावाड़ बारह की लोकसभा सीट से दिखाई दे रहे हैं। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा सर झुंझुनू लोकसभा सीट की और विजेंद्र सिंह ओला जी जो इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से खड़े हैं वो झुंझुनू लोकसभा सीट से आगे दिखाई दे रहे हैं। एक लाख उनचास हजार आठ सौ पिचानवे वोटों से आगे चलते हुए विजेंद्र सिंह ओला दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद सर झुंझुनू की मैंने जैसे बात कर ली, इसके बाद इससे अगली लोकसभा सीट की अगर मैं यहाँ पे चर्चा करना चाहूँ तो जोधपुर की लोकसभा सीट के ऊपर चलना चाहूंगा। जोधपुर की लोकसभा सीट से गजेंद्र सिंह शेखावत जी जैसे आ, आ, हमें आ, एक मंत्री भी रह चुके हैं और वही जो है प्रभाव इस सीट के ऊपर भी देखने को मिल रहा है। उनतीस हजार चार सौ सोलह वोटों से ये सीट भी भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। जोधपुर की लोकसभा सीट जो है उसका हाल मैंने आपके साथ साझा किया। इसके बाद सर मैं करौली धौलपुर की लोकसभा सीट है उसका हाल बताना चाहूंगा और भजनलाल जाटव जी जो इंडियन नेशनल कांग्रेस की तरफ से खड़े हैं वो यहाँ से आगे चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। अट्ठासी हजार एक सौ नौ वोटों से भजनलाल जाटव जी के खाते में ये इंडियन नेशनल कांग्रेस यानी कि करौली धौलपुर की सीट राजस्थान की जाती हुई दिखाई दे रही है फिलहाल। इसके बाद सर मैं कोटा की अगर बात करूं तो कोटा में ओम बिरला जी चुनाव लड़ रहे हैं, तो ये सीट भी भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। छब्बीस हजार नौ सौ सोलह वोटों से आगे दिखाई दे रहे हैं ओम बिरला जी कोटा लोकसभा सीट से। इसके बाद इससे अगली लोकसभा सीट की सर मैं चर्चा करना चाहूंगा और नागौर की लोकसभा सीट की तरफ मैं बढ़ूं तो हनुमान बेनीवाल जी जैसे लगातार इनका इस लोकसभा सीट पर वर्चस्व भी रहा है, ये जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं। और इनके आ, बात कर ली जाए कितना चुनावी अंतर या कितने चुनाव पर लीड लिए हुए दिखाई दे रहे तो बीस हजार आठ सौ पिचहत्तर वोटों के ऊपर हनुमान बेनीवाल जी आगे चलते हुए दिखाई दे रहे हैं। इससे अगली लोकसभा सीट की सर मैं बात करना चाहूं पाली लोकसभा सीट की, तो पीपी चौधरी जी जो है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो उम्मीदवार हैं वो यहां से जीतते हुए दिखाई दे रहे हैं। एक लाख छप्पन हजार पांच सौ सत्तर वोटों से वो आगे चलते हुए दिखाई दे रहे हैं और जो पाली की लोकसभा सीट है वो आपको भारतीय जनता पार्टी के खाते में जाती हुई दिखाई देगी। इसके बाद सर मैं राजसमंद लोकसभा सीट की तरफ चलना चाहूंगा और मैना महिमा कुमार कुमारी जो भारतीय जनता पार्टी की तरफ से उम्मीदवार हैं वो यहाँ पे तीन लाख उन्नीस हजार एक सौ चौरानवे वोटों से बढ़त के साथ दिखाई दे रही है। यानी कि ये आप कह भी सकते हैं कि ये बहुत ज़्यादा लीड है सर और इस लीड को कंप्लीट करना बहुत ज़्यादा मुश्किल मुश्किल है। राजसमंद की जो सीट है उसके ऊपर भारतीय जनता पार्टी जीतती हुई दिखाई दे रही है। इसके बाद सर सीकर की लोकसभा सीट आती है और सीकर की जैसे मैं बात करूँ अमरा राम जी यहाँ से खड़े हैं। कम्युनिस्ट पार्टी जैसे आ, बात कर ली जाए इनके अपोजिट साइड में जैसे आ, हमने लगातार दर्शकों के साथ साझा भी किया था कि इंडिया गठबंधन की तरफ से ये जो अमर राम जी जो हैं वो चुनाव लड़ रहे हैं और इनका अगर चुनाव की बात कर ली जाए तो ये अड़तालीस हज़ार तेरह वोटों से यहाँ पे लीड लेते हुए दिखाई दे रहे हैं। सीकर की जो सीट है वो इंडिया गठबंधन के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। इसके बाद मैं सर टोंक सवाई माधोपुर की सीट की अगर बात करना चाहूंगा और सबसे पहले बात कर ली जाए यहाँ पे हरीश चंद्र मीणा जी की, तो इनके चुनाव के अंतर की बात कर ली जाए तो बासठ हजार दो सौ बावन वोटों से ये आगे चलते हुए दिखाई दे रहे हैं और जो टोंक सवाई माधोपुर की सीट है वो इंडियन नेशनल कांग्रेस के खाते में जाती हुई दिखाई दे रही है। इसके बाद सर मैं अंतिम राजस्थान की पच्चीस लोकसभा सीटों में से अंतिम लोकसभा सीट की बात करूँ तो वो उदयपुर की लोकसभा सीट आती है और मन्ना लाल रावत जी भारतीय जनता पार्टी की तरफ से जो खड़े हैं वो बहुत ज़्यादा लीड के साथ यहाँ पे दो लाख चार सौ चौरानवे वोटों से अपनी लीड बनाए हुए हैं और ये सीट आपको भारतीय जनता पार्टी के खाते की तरफ जाती हुई दिखाई दे रही है। तो।
तो दिए दर्शकों, ये थी राजस्थान की पच्चीस की पच्चीस सीट और सचिन जी ने आपको फास्ट फॉरवर्ड तरीके से बताया और इसी के इसके अनुमान आपके हमारी भविष्यवाणी से बिल्कुल सटीक मिलते हुए दिख रहे हैं। वैसे के वैसे परिणाम है जैसे राजस्थान में हमने बताए थे। हमारी वीडियो आप वापस से जाके प्ले कीजिएगा, ऐसी ही स्थिति आपको साफ देखने को मिल रही है।